high blood pressure ज़िंदगी में नहीं होगा अगर आप इस चीज़ को फॉलो करेंगे। high blood pressure होता क्यों है? कम एक्सरसाइज करने से, ज़्यादा मेंटली टेंशन लेने से, गलत खान पान करने से ही high blood pressure होता है। इसमें सिर दर्द होने लगता है, चक्कर आने लगते हैं, नींद आना कम हो जाती है और दिल की धड़कन तेज हो जाती है। ये high blood pressure हमारी बॉडी में क्यों आता है? जब हमारी बॉडी में जो खून का फ्लो है वो गाढ़ा हो जाता है तो high blood pressure की प्रॉब्लम हो जाती है। और खून गाढ़ा क्यों होता है? जब हमारे अंदर एसिड बढ़ने से, एसिड नॉर्मली कुछ लोगों को थोड़ा बहुत एसिड होता है, एसिड से पेट दर्द होना, गैस होना, जलन होना, ये प्रॉब्लम होती है। लेकिन जब ये चीज़ लंबे टाइम तक स्टेबल रहने लगती है, एसिडिटी स्टेबल रहने लगती है बॉडी में, तो खून गाढ़ा होने लगता है, ये खून में मिक्स होने लगती है, खून गाढ़ा होने लगता है और high blood pressure की प्रॉब्लम हो जाती है। सबसे पहले आप अपनी डाइट जो आप लेते हैं रूटीन में, उसमें आयोडीन नमक बंद कर दीजिए। उसके अलावा आप सेंधा नमक का यूज़ कीजिए। चाय कॉफ़ी बिल्कुल बंद कर दीजिए क्योंकि वो एसिडिटी का सबसे बड़ा सोर्स वही है बॉडी में एसिडिटी को पैदा करने का। इसके अलावा अचार बंद कर दीजिए, डिब्बा बंद चीज़ें बंद कर दीजिए। ज़्यादा चीनी खाने से भी एसिडिटी होती है, रिफाइंड ऑयल खाने से भी होती है। आप उसकी बजाय सरसों का ऑयल यूज़ कीजिए। ये चीज़ों को बंद कर दीजिए ताकि बॉडी में एसिडिटी पैदा न हो। इसके अलावा जो लोग बिल्कुल नॉर्मल हैं और अगर वो चाहते हैं कि उनको कभी भी हाई बीपी की प्रॉब्लम नहीं हो तो रोज़ाना सुबह नींबू पानी ज़रूर पीजिए। नींबू पानी जो लोग पीते हैं उनकी बॉडी से टॉक्सिन्स दूर हो जाते हैं और हाई बीपी की प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन कुछ लोगों को नींबू का जूस पीने से एसिडिटी होती है तो वो ज़रूर इस चीज़ को अवॉइड करें, वो नींबू का जूस भी नहीं लें। इसके अलावा आंवला जूस पीने वालों को भी high blood pressure की प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन जिनको high blood pressure की प्रॉब्लम है उनको क्या करना है, रोज़ाना एक कली कच्ची लहसुन ज़रूर खाएं। ये हाई बीपी को क्योर करती है, कंट्रोल करती है। लौकी का जूस अगर एक टाइम पिएं तो बहुत बेस्ट है, अगर दो टाइम पी लें तो ये तो बहुत सी और बीमारियों को भी ठीक करता है, जैसे कि एसिडिटी को दूर करता है, थायराइड की प्रॉब्लम नहीं होने देता, बॉडी में खून की कमी नहीं होने देता, कोलेस्ट्रॉल जैसी प्रॉब्लम को पैदा नहीं होने देता और हाई बीपी को तो बिल्कुल ठीक कर देता है ये लौकी का जूस अगर आप दो टाइम पीते हैं, नहीं तो एक टाइम सुबह खाली पेट ज़रूर पीजिए। इसके अलावा आप मेथी दाना दरदरा पीस लीजिए, उसको मेथी दाना नॉर्मल होता है, उसको दरदरा पीस लीजिए और उसमें से आधा चम्मच रात को पानी में भिगोकर सुबह इस पानी को भी पी लीजिए और ये मेथी दाने को भी खा लीजिए।
इसके अलावा आप कपालभाति ज़रूर कीजिए। कपालभाति करने से पेट के रोग दूर होते हैं। अगर आपके पेट के अंदर कोई रोग नहीं होगा, यानी एसिडिटी जैसी प्रॉब्लम ही नहीं होगी, तो हाई बीपी पैदा ही नहीं हो सकता। ये बहुत ही आसान रास्ता है हाई बीपी जैसी बड़ी बीमारी से बचे रहने का। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।